नमस्कार मित्रो मैं ममताबाच पेभोपाल से मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है लीजी मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नए जानकारी के साथ आप देख रहे हैं इंडियन टैरिस गार्डिनिंग आर्ट ये कुछ पुराने अडेनियम की क्लिप्स है जब ये ब प्रश्ण आते जाते हैं मैं उनके उत्तर में वीडियो बनाती हूं एक प्रश्ण बहुत बार आया मार्केट से आप अडेनियम खरीद कर लाए हैं चोटा पौदा है और कितने बड़े पौद में लगाएं आपको नहीं पता है ये एक बहुत बड़ी टिप है जो आपको अडेनियम पर ही निर्वर नहीं करती मैं अडेनियम के बारे में बताने से पहले एक सामाने बात बताऊंगी कि जब कोई पौदा छोटा होता है हम छोटे पौदे को लाते हैं तो हम उसे छोटा पौट ही देना चाहिए यदि हम बड़ा पौट देंगे तो क्या होगा उसक लेकिन यदि पौदे का सुवाव मौइस्चर पसंद नहीं करता है तो आप उसमें कितना भी कम पाने डालेंगे लेकिन बड़ा कंटेनर होने की बज़े से उसमें मौइस्चर लगातार बना रहेगा और उसे नुकसान हो सकता है हाँ जब भी हम पौदा का रीपौट करते ह तो क्रमशा, ग्रेजली धीरे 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 पौटसाइज बढ़ाते हैं, मेरे अडेनियम बहुत बड़े हैं तब भी बहुत बड़े पौट में नहीं हैं तो यदि हम कटिंग से कोई पौदा लगा रहे हैं मैं अभी वीडियो के अंत में पूरे अपने छोटे वाले अडेनियम भी दिखाऊंगी और उनकी pot size भी दिखाऊंगी तब तक आप इन खुफसूरत अडेनियम की जाकी देखिए और मैं कुछ tips भी बताती जाओंगी जो कि बड़े काम के होते हैं कि अडेनियम कैसा पौदा है ये बिल्कुल hardy plant है इसे कोई care नहीं चाहिए लेकिन फि क्योंकि हम desert रिलाके में नहीं रहते हैं ये पौदा desert का है हमें आदतन है कि हम उपर गए चत पर पानी डाला इसको रोज पानी नहीं चाहिए इसने अपने कोडेक्स में डेर सारा पानी store करके रखा है आप फिर से डाल रहे हैं तो वह over watering होगी तो root rot होगा बरसात में खुल पर हवा में मौइस्चर आता भी है तो हवा बहुत है वह मौइस्चर हवा से सुख भी जाता है साथ ही मैंने इसकी जो मिटी भरी उसमें रेत का परसंटेज बहुत जादा है ताकि पानी रुके नहीं इसके अलावा मैंने container full बराए container में जगे नहीं चोड़ी है यदि आप दीप थोड़ा चार अंगुल खाली छोड़कर container भरेंगे जैसा कि हम भी अकसर बताते हैं अगर कोई दूसरा पौदा लगा रहे हैं तो हम कहते हैं कि थोड़ा खाली छोड़ी है container को ताकि जब हम पानी डालें तो पानी भरने की जगे हो हम अडेनियम में भी रख सकते हैं और सारा पानी उचट के बाहर चला जाएगा इसमें capacity नहीं है यदि आपने बहुत ज़्यादा capacity छोड़ दी अडेनियम की मिठी में रेत का कम और मिठी का परसंटेज जादा रहा तो बहुत संभाबना है और फिर भी आप चौकीदारी करते रहें कभी-कभी छूकर देखत और ठेहनियों को ऊलट पलट और और आप कोई भी एक criminals करते रहें मैं जानी सब्सक्रोइब मिटी पे काम करती हूँ, मेरी मिटी वेलरें है मैं सारे पॉधे, सारी सबज़ा, मेरी कोशिश होती है कि रफ टफ, कम केयर मैं सारी सबज़े होगाती है क्युकि इतने जबड़े चत्की मुझसे हो ही नहीं पाती تو अगर कभी कोई अडिनियम मरता भी है तो मुझे से जादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं हर साल कुछ नए पौदे तयार कर ही लेती हूँ तो इसलिए देखिए आप नए पौदे तयार हो रहे हैं और अब कंटेनर साइज देख लीजिए यह वो पौदे हैं जो मेरे 6-6 महने साथ-7 महने की हैं तो यह तो मैंने एक ही कंटेनर में बहुत सारे लगा रखे हैं क्योंकि अलग कंटेनर थे नहीं और अब मैं लाओंगी तब तक मैंने एक ट्रे में लेकिन मैंने बहुत स्मार्टनस यह की है कि देखिए आपके ट्रे की उंचा ही जादा नहीं है तो पौदों को बहुत मिटी नहीं मिल रही है और ये packet में सारी cutting लगा रखी है मैं अक्सर अपने front circle में इस तरह के ये cutting से तयार किये हूँ पौदी gift करती हूँ इनका भी pot size बड़ा नहीं है और इसमें तो मैंने धान की भूसी बहुत सारी मिलाई है तो धान की भूसी मिटी को भुरबुरा बनाएगी और पानी को moisture को रोक कर नहीं रखती तो अगर आप दिल्ली वाली इलाके में रहते हैं और आपको सिंडर और खंगर इस तरह की चीज मिलती है या रेत चानने के बाद मोटी बजरी रहती है उसमें आप अगर थोड़ी सी रेत थोड़ी सी बजरी मिलाके मोटा सा ऐसा material जो moisture को बहुत पीए नहीं जहां पानी गीला पर न ठहरे तो कुल मिलाके एक पते की बात है कि सुश्क बातवरन चाहिए नमी नहीं चाहिए ऐसी मिटी जो नमी को hold न करे ऐसी जगा जहां full sunlight हो जो नमी को सोख ले अगर आपके पॉट में नमी है भी पर वो पूरे दिन चत पर 8 गंटे 9 गंटे की दूप में रखा है तो वो नमी उसकी खत्म हो जाएगी या वो नुकसान नहीं पहुँचाएगी पॉट साइज जैसा कभी भी छोटे अडिनियम को बड़ा पॉट नहीं देना है अगर बड़ा पॉट देना है और आप बिगनर हैं तो आपको फिर ये ध्यान रखना पड़ेगा को इसमें पानी इतना कम डालें कि हो सकता है बरसात में तो एक महीने भी नहीं डालेंगे इतना उसका आकार है उसके हिसाब से ही पॉट देना चाहिए यदि बहुत छोटा पॉट देंगे तब भी पॉधा मर जाएगा कम खोराक से और यदि जादा बड़े पॉट में लगाएंगे तब भी उसकी हैल्थ उतनी अच्छी नहीं रहेगी तो देखिए इस तरह आप छोटे पॉटों को छोटे चोटे पॉट पे करें फिर साल दर साल पॉट की साइज चेंज करें जैसे कि मैं एकसर करती हूँ मेरी छट पे आपको सब तरह की पॉट साइज देख रहे होंगे और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार